हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय, आप सभी का NEWS JHARKHAND में स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं आज की झारखंड की बड़ी खबरों के साथ। पहली बड़ी खबर की बात करूं तो पहले दिन ही सुस्त हुआ ई पास बनाने का सर्वर, पास बनाने में देरी से ठप रहा कारोबार। झारखंड में लोगों को ई पास बनाने के लिए बना सर्वर आवेदनों का बोझ नहीं उठा पा रहा है। यही कारण है कि कभी घंटों इसकी रफ्तार धीमी रहती है तो कभी घंटों काम ही नहीं करता है। सरकार भी अधिकृत तौर पर सर्वर की धीमी रफ्तार को स्वीकार कर रही है, लेकिन सर्वर के क्रैश करने जैसी बातों से इनकार कर रही है। कुल मिलाकर सर्वर ई पास के लिए पहुंचे आवेदनों का बोझ नहीं उठा पाया। इसके बावजूद रविवार शाम तक दो लाख दस हजार पास बन चुके थे। एक दिन पहले शनिवार की रात तक यह आंकड़ा एक लाख बीस हजार तक ही पास सीमित था। शनिवार के शाम से ही धीमी रफ्तार से काम कर रहा सर्वर रविवार की सुबह से साफ तौर पर बंद हो गया। कुछ ही देर में विभिन्न डिजिटल प्लेटफॉर्म पर इससे संबंधित सूचनाएं चलने लगी। सरकार हरकत में आई तो जो है व्यवस्था को ठीक होते होते दोपहर हो गया। इसके बाद जो है एक बार फिर से पास बनना शुरू हुआ तो शाम तक आंकड़ा दो लाख दस हजार जो है पास की संख्या को पार कर गया था। राज्य सूचना पदाधिकारी के अनुसार वेबसाइट को मिले हीट के कारण ही जो है सर्वर स्लो हो गया था, लेकिन बाद में इसे जो है दुरुस्त कर लिया गया। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में चक्रवाती तूफान तौते का नहीं पड़ेगा अधिक असर, 19 मई तक छाए रहेंगे बादल, जाने मौसम का हाल। झारखंड में चक्रवाती तूफान तौते का अधिक असर नहीं पड़ेगा। हालांकि इस दौरान 17 मई से 19 मई के बीच दोपहर और शाम में बादल छाए रहेंगे और कहीं-कहीं मेघागर्जन के साथ हल्की बारिश होगी। दूसरी ओर 16 मई के दोपहर बाद राज्य के कई जिलों में मौसम सुहाना हो गया, इससे लोगों को गर्मी से राहत मिली। बता दें कि म्यांमार द्वारा इस चक्रवाती तूफान का नाम तौते रखा गया है। इसका अर्थ होता है गर्म जलवायु में पाई जाने वाली घरेलू छिपकली। वहीं मौसम केंद्र रांची के मुताबिक चक्रवाती तूफान तौते का अधिक असर झारखंड में नहीं देखने को मिलेगा। इस बात की जानकारी मौसम केंद्र रांची की ओर से ट्वीट कर दी गई है। ट्वीट में बताया गया है कि भले ही चक्रवाती तूफान का असर अधिक नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन दोपहर और शाम के वक्त बादल छाए रहेंगे और जो है कहीं-कहीं मेघागर्जन के साथ जो है बारिश हो सकती है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो राज्य के 16 लाख विद्यार्थियों की परीक्षा पर कोरोना ने लगाया ब्रेक। कोरोना के कारण राज्य में 16 लाख से अधिक विद्यार्थियों की परीक्षा अब तक नहीं हो पाई है। मैट्रिक, इंटर समेत कक्षा नौवीं व ग्यारहवीं बोर्ड के परीक्षार्थी परीक्षा पर अंतिम निर्णय का इंतजार कर रहे हैं। इसके अलावा राज्य में मदरसा, मध्यमा व इंटरमीडिएट वोकेशनल समेत झारखंड एकेडमिक काउंसिलिंग द्वारा ली जाने वाली शिक्षक जो है प्रशिक्षण परीक्षा भी नहीं हो पाई है। अब इन जो है परीक्षाओं पर जून के जो है प्रथम सप्ताह में निर्णय लिया जाएगा। अगली बड़ी खबर की बात करें तो लॉकडाउन में टीकाकरण और शव यात्रा में शामिल होने के लिए पास की आवश्यकता नहीं, संशोधित गाइडलाइन जारी। झारखंड में रोज रोज लॉकडाउन को लेकर इतने दिशा निर्देश जारी हो रहे हैं कि जनता के बीच भ्रम की स्थिति पैदा हो जा रही है। इससे जिला स्तर पर पदाधिकारियों की भी किरकिरी हो रही है और जनता अलग से परेशान है। सबसे ज्यादा भ्रम की स्थिति टीकाकरण के लिए ई पास की हो गई है। इस भ्रम को दूर करने के लिए राज्य के परिवहन आयुक्त ने संशोधित प्रेस विज्ञप्ति जारी की है। उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि टीकाकरण के लिए घर से आते और जाते समय ई पास की आवश्यकता नहीं है। झारखंड में इस समय कोरोना से बचाव के लिए टीकाकरण अभियान चल रहा है। टीका लेने के लिए लोग घर से निकल रहे हैं और टीकाकरण सेंटर पर जा रहे हैं। परिवहन विभाग के पहले के आदेश से जो है आम लोगों में भ्रम की स्थिति पैदा हो गई थी। परिवहन आयुक्त ने संशोधन विज्ञप्ति में कहा है कि शव यात्रा में शामिल होने के लिए भी ई पास की आवश्यकता नहीं है। जाहिर है कि अब लोग बिना ई पास के शव यात्रा में शामिल हो सकेंगे। अगली बड़ी खबर की बात करें तो लॉकडाउन में बढ़ाई गई सख्ती, झारखंड में सड़क पर हर आने जाने वालों से मांगी जा रही है ई पास। बाजारों में भी दिखी कम भीड़, बॉर्डर पर भी पुलिस तैनात। कोरोना संक्रमण को नियंत्रित करने के लिए राज्य में चल रहे लॉकडाउन में रविवार से सख्ती बढ़ा दी गई है। बाजारों में भी जो है पहले की तुलना में काफी कम भीड़ दिखी। सख्ती का असर सबसे ज्यादा सड़कों पर दिखा। बिना वजह घूमने वालों ने जो है कल घर में ही रहना उचित समझा, क्योंकि बिना ई पास लोग अपने वाहनों से नहीं चल सकते हैं। हर जो है चौक चौराहों पर पुलिस तैनात नजर आई और हर आने जाने वालों से ई पास देख रही थी। जिनके पास ई पास नहीं था उन्हें फटकार लगाकर पुलिस वापस घर भेज रही थी। रांची, जमशेदपुर, दुमका, गढ़वा, गिरिडीह, धनबाद, जामताड़ा समेत कई जिलों में पुलिस ई पास को लेकर वाहनों की जांच में जुटी हुई थी और झारखंड से दूसरे राज्यों की लगने वाली सीमाओं पर भी पुलिस की तैनाती बढ़ा दी गई है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो किसानों को उचित समय पर धान बीज उपलब्ध कराएगी सरकार। मंत्री झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेखा ने कहा कि कोरोना काल में तमाम विपरीत परिस्थितियों के बावजूद सरकार ने सभी किसानों को उचित समय पर धान बीज उपलब्ध कराने का निर्णय लिया है। इसके लिए पहले चरण में चौवालीस हजार क्विंटल धान बीज की खरीदारी का ऑर्डर दिया जा चुका है और कई जिलों में धान बीज पहुंच भी गया है और इसके लिए अब जो है वितरण का काम शुरू हो चुका है। कृषि मंत्री रविवार को रांची में संवाददाता सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। अगली बड़ी खबर की बात करें तो रामगढ़ के पतरातू में कोविड नियमों के उल्लंघन पर सीओ ने पांच दुकानों को किया सील। पतरातू सीओ यानी अंचल अधिकारी शिवशंकर पांडे के नेतृत्व में रविवार को सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन को लेकर पतरातू क्षेत्र के बाजार में अभियान चलाया गया। इस दौरान कोविड नियमों का उल्लंघन कर दुकान खोलने वालों को लेकर पतरातू बाजार स्थित पांच दुकानों को सील कर दिया गया है। इसमें Swati text style, baby collection, Roshan shoe house सहित दो दुकान और शामिल है। सीओ को सूचना मिली थी कि कोविड नियमों के विरुद्ध उक्त दुकानों में ग्राहक को अंदर घुसाकर कपड़ा व जूता आदि बेचा जा रहा है। सूचना के बाद सीओ पुलिस बल के साथ पहुंचे और जो है दुकानों को सील कर दिया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो रांची में पुलिस प्रशासन का फ्लैग मार्च, लोगों से कानून का पालन करने की अपील। राजधानी रांची में सख्ती के पहले दिन रविवार को सिटी एसपी सौरभ व एसडीएम के नेतृत्व में पुलिस प्रशासन ने फ्लैग मार्च निकाला और लोगों से कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने में कानून का जो है पालन करने की अपील की है। कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए 16 मई से 27 मई तक सख्ती के साथ स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को बढ़ा दिया गया है। प्रशासन ने अपील की है कि बिना ई पास के निजी वाहनों से नहीं निकले और घर पर ही रहे, शारीरिक दूरी का पालन करें, मास्क पहने और सरकार के गाइडलाइन का पालन करने में प्रशासन की मदद करें। अगली बड़ी खबर की बात करें तो चर्चित विधायक अंबा प्रसाद पर एफआईआर, 48 लाख रुपए गबन का मामला, बीसीबी फंसे।
झारखंड के बड़का गांव से कांग्रेस पार्टी के चर्चित विधायक अंबा प्रसाद एक बड़े मामले में फंस गई है। दरअसल पूरा मामला 48 लाख रुपए की अवैध निकासी से जुड़ा हुआ है। इस मामले में कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद, विनोबा भावे विश्वविद्यालय के कुलपति सहित 11 लोगों के खिलाफ बड़कागांव थाना में मामला दर्ज किया गया है। कर्णपुरा कॉलेज के पूर्व प्राचार्य जो है राम सेवक महतो द्वारा दायर किए गए मामले में कोर्ट के आदेश के बाद बड़कागांव थाने में यह प्राथमिकता दर्ज की गई है। मिली जानकारी के अनुसार अंबा प्रसाद, इंद्रजीत कुमार जो है टुकेश्वर प्रसाद, ज्योतिषी जो है जलधर समेत कई अन्य लोगों ने जो है शासी निकाय के कार्य अवधि के समाप्ति के बाद भी बैठक की और 2019-20 में कॉलेज को मिलने वाले 48 लाख के सरकारी अनुदान की निकासी की। बैठक की अध्यक्षता अंबा प्रसाद ने की थी। यह आरोप है कि जो है शासी निकाय ने जो है वित्त अनियमितता की है, जिसे लेकर झारखंड उच्च न्यायालय में मामला जो है दायर किया गया है, जिसके बाद मामले में जो है कोर्ट के आदेश के बाद एफआईआर दर्ज की गई है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो कोरोना संकट, देश में 24 घंटे में तीन लाख ग्यारह हजार लोग हुए संक्रमित, चार हजार से ज्यादा मौतें। भारत में अब भी कोरोना महामारी की दूसरी लहर से जूझ रहा है। हर दिन तीन लाख से ज्यादा नए केस दर्ज किए जा रहे हैं। मौत का आंकड़ा हर दिन चार हजार के करीब बना हुआ है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी ताजा आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में तीन लाख ग्यारह हजार एक सौ सत्तर नए कोरोना केस सामने आए हैं। वहीं चार हजार सतहत्तर संक्रमितों की जान चली गई है। वहीं तीन लाख बासठ हजार चार सौ सैंतीस लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं, यानी पचपन हजार तीन सौ जो है चवालीस एक्टिव केस कम हुए हैं। वहीं अब जो है कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर दो करोड़ छियालीस लाख चौरासी हजार सतहत्तर पर पहुंच गई है। वहीं डिस्चार्ज हुए लोगों की संख्या दो करोड़ सात लाख पंचानवे हजार तीन सौ पैंतीस पर पहुंच गई है। वहीं अब कुल एक्टिव केस छत्तीस लाख अठारह हजार चार सौ अंठावन पर पहुंच गया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो मानसून के दौरान होने वाले पावर कट को लेकर हो रही है तैयारी। बारिश के दौरान होने वाले पावर कट को लेकर बिजली विभाग ने विशेष सतर्कता बरतने का निर्देश दिया है। महाप्रबंधक कार्यालय ने जून में होने वाले मानसून की तैयारी को लेकर गाइडलाइन जारी की है। मुख्य अभियंता ने सभी डिवीजन के कार्यपालक अभियंता को जो है पत्र जारी कर निर्देशों का पालन कड़ाई से करने को कहा गया है। इसमें कहा गया है कि कार्यपालक व सहायक अभियंता की अनुमति के बाद ही शटडाउन लेना है। शाम छह बजे से रात ग्यारह बजे तक अभियंताओं को विशेष निगरानी करनी है। तीन शिफ्ट में पावर सब स्टेशन में तकनीकी कर्मी तैनात रहेंगे। बारिश के मौसम को देखते हुए मई में जो है एक्स्ट्रा मेन पावर की जो है तैनाती होगी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो मुख्यमंत्री आवास की बागवानी में सीएम hemant soren ने उपजाया तरबूज, खरबूज, दिव्यांग बच्चों तथा बुजुर्गों में बांटा। कोरोना महामारी का लगातार संक्रमण बढ़ रहा है। संक्रमण को लेकर झारखंड सरकार ने कड़े लॉकडाउन की घोषणा की है, लेकिन लॉकडाउन के बीच ही झारखंड के सीएम hemant soren ने अपने परिवार के सदस्यों के साथ मुख्यमंत्री आवास की बागवानी में खेतीबाड़ी की और खुद के उपजाए जो है तरबूज खरबूज होम में रह रहे दिव्यांग बच्चों और बुजुर्गों के बीच रविवार को वितरित किया है। hemant soren कल बरियातू रोड रांची स्थित जो है चेसायर होम तथा नंदराज वृद्ध आश्रम पहुंचे और जो है सीएम ने जो है चेसायर होम में रह रहे जो दिव्यांग बच्चों एवं बुजुर्गों तथा नंदराज वृद्ध आश्रम में रह रहे वृद्धजनों से मिलकर उनका कुशल क्षेम पूछा।
अगली बड़ी खबर की बात करें तो रांची में पुलिस ने जारी की ई पास की चेकिंग, नहीं होने पर वसूला जा रहा है जुर्माना। राजधानी में रविवार को पुलिस ने जगह जगह पर चेकिंग अभियान चलाकर ई पास की चेकिंग की। कांटाटोली, मेन रोड, कचहरी रोड, बूटी मोड़, जेल चौक आदि जगहों पर चौक चौराहों पर ई पास की चेकिंग की। जिनके पास पास नहीं था उनसे निकलने की वजह पूछी गई। कुछ लोग जो है सब्जी खरीदने, दवा खरीदने आदि का बहाना बनाकर बच गए। कुछ लोग जो बहाना नहीं बना सके उनसे जुर्माना भी वसूला गया है। वहीं कुछ लोगों को चेतावनी देकर छोड़ दिया गया है, वह आइंदा से पास बनाकर ही बाहर निकले। सुबह से ही पुलिस की चेकिंग लगी हुई थी। सड़कों पर पहले की तुलना में काफी कम लोग निकले। सब्जी, राशन व दवाओं की दुकान खुली हुई थी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो मेडिकल कॉलेज में बनेंगे कोविड वार्ड। रिम्स रांची के अलावा दुमका, पलामू, हजारीबाग व धनबाद स्थित मेडिकल कॉलेज के अलावा जो है टीएमएच जमशेदपुर व जो है बीजीएच बोकारो में पोस्ट कोविड केयर वार्ड की स्थापना की जाएगी। स्वास्थ्य विभाग के जो है अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने सभी अस्पतालों के प्रबंधन को आदेश जारी किया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो सीबीएसई 20 के बाद स्कूल असेसमेंट का होगा निरीक्षण। सीबीएसई दसवीं के विद्यार्थियों के रिजल्ट तैयार करने में मूल्यांकन कमेटी लगातार प्रयासरत है। 15 मई तक स्कूलों को असेसमेंट की प्रक्रिया पूरी करनी थी, जबकि कोरोना लॉकडाउन से यह प्रभावित हुआ है। ऐसे में स्कूलों को अब 20 मई तक मूल्यांकन की प्रक्रिया पूरी करने का समय दिया गया है। इस दौरान जो मूल्यांकन कमेटी को सत्र 2020-21 में शामिल विद्यार्थियों की विभिन्न परीक्षाओं का अंक तैयार करना है। वहीं वैसे विद्यार्थी जो किसी कारणवश स्कूल की परीक्षा में शामिल नहीं हुए थे, उनके लिए ऑनलाइन परीक्षा आयोजित की जाएगी। वही जो है स्कूल द्वारा रिजल्ट तैयार करने के बाद सीबीएसई ई परीक्षा का जो है लिंक देगा और इस लिंक के जरिए स्कूल अपने जो है विद्यार्थियों का मार्क्स बोर्ड को जो है उपलब्ध करा देगा। अगली बड़ी खबर की बात करें तो तेरह पेटी अवैध अंग्रेजी शराब जब्त, बोलेरो में छिपा कर ले जा रहे थे शराब की पेटी, कोडरमा में तीन आरोपी गिरफ्तार। चंदवारा थाना क्षेत्र अंतर्गत महतो अहरना चौपारण मेन रोड पर जो है आरागोरा के पास पुलिस ने शनिवार देर रात एक बोलेरो में छिपाकर ले जा रहे भारी मात्रा में अंग्रेजी शराब बरामद किया है। इस मामले में तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार आरोपी में चालक व दो अन्य लोग शामिल है। बरामद शराब विभिन्न ब्रांड के कुल जो है तेरह पेटी अवैध शराब बरामद की गई है। तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल न्यूज झारखंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।